तो पिछले वीडियो हमने देखा कि कैसे मगद 16 महाजनपदों में एक बड़ी सक्ति की रूप में ओवरता है और जैसा कि हम जानते हैं कि किसी सामराज के उत्थान एवं बिस्तार में सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट रॉल होता है उस सामराज की एकोनोमी का और एकोनोमी कहां से मज़ूद होती है तो वो है पीजेंट्री पीजेंट्री मतलब किसान वैदिक सब्विता में लोहे के प्रयोग से जो किसी उत्पादन में ब्रद्दी हुई थी तो इनकी एकोनोमी भी सरप्लस हो गई अब यहां पेप सक्राइब हो 25 में से जादा ब्रद्द करेगा और समराज विस्ता निती अपनाएगा तो ज्यादा उपज ज्यादा टेक्स सरक्त सेना सरक्त राजा बड़ा एंपायर यही फाइदा मिलाता मगद को तो मगद की उतकर्स में हमने देखा कि जियो पॉलिटिकल फेक्टर उभर के सामने आता है जियो पॉलिटिकल प्रेक्टर कैसा कि इसको जियोग्राफिक रीजन है मगत की जो राजधायनी थी वो पाथली पुत्र थी पाथली पुत्र यहां पे बिहार आज का थी कि यह दिखरा होगा आपको कहीं को भी control कर सकते थे प्लस आप बहुत structure थे क्योंकि तीनों और से नदियां बह रही है आसपास पहाडियां है तो तीनों और से नदियां और पहाडियों के चक्कर में ये एक structure इस्तान माना गया इस वजह से ये बड़ी सक्तिय ग्रूप में उबरा और हम कहेंगे कि मगद एमपाइर के उत्थान में जियो पोलिटिकल फेक्टर उबर के आता है कि इसी वज़े से ये एक बड़ा सामराज बनके उबरेगा मगद एमपाइर अब दा मौरियन एमपाइर कहलाएगा क्योंकि इस पूरे सामराज पे चंदुत मौर का अधिकार हो जाएगा तो हम आज किस लेक्टर में चंदुत मौरियन से संबंदे जो नोलेज है उसको डिस्कस करेंगे मौरियों का उत्थान कैसे हुगा तो दा लास्ट ऑप दा नंद रूलर नंद बंस के लास्ट रूलर धनन ने जब अपनी पीजेंट्री पे बहुत ज़्यादा टैक्स लगाया ठीक है तो किसानों से आप टैक्स उतना लोग जितना दे सके जाए टैक्स लोगे तो जाएट इसकी पकड़ धीली हुई किसकी धानन्द की कुछ इंडो ग्रीक दूलर्स का इंटर्फियर होता है यहाँ पे इसी बीच और इसी बीच इसने एक अपने दरबार में एक बहुती बुद्धिमान ब्रहामन कोटल का अपमान कर दिया पंडित का अपमान हुगा पंडित अप इसकी सकती और अपनी बुद्धी मिलाके इसने एक नए सामराज की स्थाबना की जो कहलाया मौर सामराज ठीक है तो धानन्द को कोटले ने 321 बीसी में चंदुत मौर की सायता से हरा दिया यह इसकी कुछ बैक्ड़ांड हो लेती है अब देखते हैं चंदुत मौर कौन है तो चंदुत की ओरिजन को लेके इतिहास में बहुत संसय, मिष्ट्री है ग्रीक सोर्स का मानना है कि वह एक नोन वर्यर लाइनेज बिना गैर छत्री बंसा वाली से था यह जबकि हिंदुओं का मानना है कि वह था चात्र ठाड जो की एक सूद्र भोमेन से जनमा था जिसमें जबकि जो बुद्धिष्ट लोग हैं जो बहुत धर्म के ग्रंथ हैं उनमें इसको एक छत्री बताया गया है इसको पाला पोसा कोटल ने उसको सिक्षा दिक्षा दी ठीक है इसी के साथ साथ उसमें देखने को मिलता है हैन करता है की इस गाइन нрав मरत आएं और इसको आधर को था को इन है टो यह इंडिया ने इंडिया को जीतने का जो और 40 सूक्रूर्ण ओर्द की या ता वहां पर चेरो राजा वी तो 324 में इसने अपना है इंडिया को जीतने का अभिहान वहीं पर स्टॉप कर दिया था कि और इसी बीच चंद्गृत ने उसके कई सारे छोटे उटे जो उसके कमांडर होते हैं उनको हराया भी था यह भी देखने को मिलता है अब कॉंटेल कॉंटेल की स्टेटजी जो इतना बड़ा सामराज चंद्गृत का सामराज जैसके बनने के पीछे चंद्गृत मोरे की सक्ति उसकी साहस और बुधिक स्की कॉंटेल की तो कॉंटिल की स्टेटजी और चंद्गृत का एक्जीक्यूशन की उसने कैसे इस चीजों को आंगे इंपोस किया कैसे वो चीजों को लाया अपनी लाइप में ठीक तो दे हैड रेज़ आप मर्सनेरी आर्मी फॉर्जर और और उन्हें एक अपनी विसाल सेना खड़ी कर लि तो इस एरिया में चंद्गृत को यहाँ पे इसने सिक्षा तक्षा दी तैयार किया एक बड़े युद्ध के लिए और आंगे मूव करते हैं ही पार्टली पुत्र की ओर ठीक है तो इसको पहले कपजे में लेंगे राजधानी को इसके बाद आसपास की राजधानी आसपा और इंडिया और पाकिस्तान अफगाइस्तान सब कवर कर लिया था चंद्गृत ने इसके बाद दिखते हैं तो इसने 321 में धनानंद को हरायत जार सी बात थे लास्ट स्लाइड में ने बात किया थी ठीक है 305 BC यहाँ पर घट रही है तो BC यह बिफोर क्राइस तो जार सी बाते कम होता जाएगा समय तो 305 BC में इसने टीटी की संदी की किससे से लुकस निकेटर जो की जनरल था किसका एक कमांडर था किसका अलेक्जेंटर का जो नौर्थ वेस्ट में रूलिंग कर रहा था उस समय 305 में से युद्ध होता है इस युद्ध की संदी में परणाम हो लिए यह होता है कि सत्रू को हराया सत्रू की पुत्री से विवावी कर लिया तो इस परकार से इसने के ग्रीक्स की हार्ड में एक बड़ी छवी छोड़ी बड़ा इंपेक्ट छोड़ा कि एक हिंदुस्तानी बहुत प्राक्रमी होते हैं इसके बजाए सांतावना की रूप में सेल्यूकस निकुटर को 500 हांती मिले थे यह 500 हांती गिप्ट रूप दिये थे किसने चंगुत मौर ने और सेल्यूकर निकुटर ने चंगुत के खिलाब जो अभियान उसने सोच रखे थे वो सारे बंदगर दी और उससे अपने मैट्री मौनियर इलैंस से इस्थाफित कर ली वतलब बैबाएक संबन चंगुत मौर की दरवार में एक ग्रीक एंबेडर आता है जिसका नाम मेगस नीजे तो मेगस नीज की किताब का नाम इंडिका है आपने अल्रेडी पढ़ा होगा इसके बारे में तो थोड़ा सा यहां पर व्यू देखेंगे तो चंगुत की जो पॉलिसी थी पॉलिसी और यहां पर उडिसा था कलिंग और जो साउथ का पॉइंट ही छोड़के पूरा इंडिया कवर कर लिए इंडिया पाकिस्तान अर्माहिस्तान ठीक है इसने अपनी पॉलिसी के अंडर में उसका सासनकाल 321 बीसी से 277 बीसी से चला और लास्ट में वो एक जैन साधू भद् करनाटक के सिर्वन वेल गोला में चला गया है ठीक है धार्मे को पासना के लिए वहीं पर उसकी मिर्थी आती है तो यह कहानी थी चंद्गुत्मौर की अब देखते हैं उसका जो उत्तरा दिकारी होगा बिंदू सार तो सन ऑप चंद्रगुपते उसका सासनकाल 297 बीसी से 233 तक चला इसे कहा जाता है अमित्रगार या अमित्रचेट्स ठीक है ग्रीक सोर्सेस में इसको अमित्रचेट्स का गया है दुस्मनों का नासर से लिए रॉफ फूर्स इसके समय में एक ग्रीक एमबेश्टर जोको मेगा स्थनीच आया था चंद्रगुत मौर की दरबार में और डेमेकस आया था बिंदू सार की दरबार में तो ध्यान देना कि राजलक से पहले असोक उज्जेन के गवर्नर थे बिंदु सार ने मैसूर बगेर है जीत लिया था इसने थोड़ा साउथ में कुछ अभिहान किये थे अब देखते हैं चाड़क के बारे में दा मैं बेहांड दा चंदगुप्त मौर तो टीचर और चंदगुप्त मौर कौन है चाड़क के हैं वाज आजसो ही चीपनिस्टर उनके प्रधा मंत्री रूप में कारवी किया और यहां तक कि ये प्रधा मंत्री आसोक के समय भी रहे तो ब्रहमन वाई वर्थ जनम से ब्रहमन ही वाज टीचर स्कॉलर एड तक्सला तक्सला में हुआ एक अध्यापक था उसके अन्य नाम बिष्डू गुप्त और चाड़क के हैं कि बिंदु सार का मंत्री रहा है ठीक है उसके बाद उसने इस के टूबी मास्टर इस्टेजिस्ट बेहाइंड अंसर पिंग और नंदा थ्रोंड तो नंदा सामराज्य को खतम करने के पीछे जो मास्टर इस्टेजिस्ट है वह चाड़क था ठीक इसने अपनी एक पुस्तक करने के लिए जहूरी थी उसने अर्थसास्त्र लेका विचेज़ ट्रीटेश्ट एस्टेट क्राफ्ट एकोनोमिक्स मिलिट्री टेजी तो राज और पिरसासन को लेके जितने भी इंपोर्टन पहलू है उन सब को इसने इसमें अर्थसास्त्र में इंक्लूड किया आर्थस कर दिस्कोवर्ड वाई आर्रामा शास्त्री तो यहां पर ध्यान देना कि आर्रामा सास्त्री ने उनने सो पांच में अर्थसास्त्र को खो जा था यह भिलुक्त हो गया था बार्वी सताबदी में जब फॉरन इन्विजन होते हैं बहुत ज्यादा अर्मों के आकमन जिसमें हो चुके थे और मुश्ली यहां पर अरब लोग यहां पर इन्विजन कर चुके थे ठीक है तो इस समय कहीं पर अर्थसास्त्र खो गया था सायद वो नहीं चारे थे कि हिंदू सायद कुछ बचे त तो उससे तक हो गया हो तो 1905 में आर्रामा सास्त्री ने इसकी दौबारा कोज की और सास्त्र में है किया दा वर्क कंटेंस 15 बुक्स 180 चैप्टर्स दा में तीम इस इंटू इस डिया इंटू दू दग इस में ने इससे लिदेंने की नीती बारें डिये गैटीका क़ेवल एक मोडे और चाहे कि आपको सात्रु के परवाइट करना है इस निति के आशानी कि नीति It also contains information on trade and market trade, ब्यापार को लेके भी information देता है, method to screen, ministers, spies, spies क्या होते हैं, गुप्तचर, duties of king, राजा की करतब, ethics, morality, social welfare, agriculture, mining, metallurgy, medicine, forest, जो भी उस समय जब हुई था, जो चीजें सोच सकते हो आप, वो सब कुछ इसने अर्शास्तर में इंगूट किया था, इसी बजह से, चाड़क को बोले आता है, Indian Machiavelli, तो Machiavelli है कौन, actually मैं, तो Machiavelli, देखो, यहाँ पे 15th century, 15th century में जनाब होता है इनका, जो Italian diplomat है, एक politician, historian, और इनको हम याद रखते हैं, Renances era में, Renances period जो है, तो यह पुना जागर काल जब हुआ था, यूरोप में, उस समय इनका बड़ा जोगदान रहा है, Niccolo Machiavelli का, तो इन से हम compare करते हैं, जब कि यहाँ देखा जाए, तो चाड़क के Niccolo Machiavelli से बहुत पहले के हैं, तो यह कहानी थी कुछ more empire की, कैसे यह, इमर्ज हुआ, ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आपको यह content पसंद आया होगा, अगर आपको अच्छा लगे, तो प्लीज इसे share करना, और अगर आप इनके notes seriously बना रहे हैं, तो प्लीज सारे video क्रम से देखना, बीच में कोई देखा होगे, तो कोई फोटका सांज में ना आए क्योंकि इसमें इतिहास कड़ी से कड़ी मिलाके पढ़ने वाली चीज है, और इसी के साथ, this is Sunny Johan, signing off, have a good day.